hello everyone, welcome to gethub तो इस वीडियो में हम बात करेंगे नेनो मटेरियल्स के बारे में, ठीक है? यह मेरा बेसिक्स आफ मटेरियल साइंस का दूसरा चैप्टर है, ठीक है? पहले चैप्टर में हम क्रिष्टल अस्ट्रक्चर के ऊपर बात किये थे और हमारे defects के उपर अगर अभी तक आपने हमारे उस वीडियोज को नहीं देखाया तो आप प्लेलिस्ट में जाके वो सारे crystal structure के वीडियोज आप देख सकते हैं और एक बात अगर अभी तक आपने हमारे इस चनल गेट हब को subscribe नहीं किया तो प्लीज हमारे इस चनल को subscribe कर लिजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए तो चलिए हम यहाँ पे देखते हैं कि हमारा nano materials क्या होता है जैसा कि nano materials का definition बताने से पहले मैं क्या करता हूँ कुछ आपको यहाँ पे example ले ले लेता हूँ और E. coli bacteria का होता है 2000 nanometer और human hair dia यानि बाल का जो diameter कितना होता है वो होता है एक लाख nanometer तो हमें यहाँ पे जितने भी dimensions दिये गए हैं all are in nanometer तो हम ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि यहाँ पे जितने दिये गए हैं nanometer scale में हमारा जो भी material होगा वो nano material होगा ठीक है ऐसा हम नहीं बोल सकते हैं तो हमें क्या है कि हमें एक particular range रहेगा ठीक है उस range में अगर जो भी मेरे materials like करेंगे वो हमारा nano materials होगा otherwise वो nano materials नहीं होगे ठीक है तो चलिए हम देखते है nano material क्या होता है तो जैसा कि रखी nano material आपको पहचानने के लिए क्या करना होगा कि at least one diameter of material is within nano scale that is varying from one nanometer to hundred nanometer अगर मेरा कोई भी material का अगर एक dimension अगर किसी भी material का अगर मेरा एक भी dimension अगर एक nanometer से एक सो nanometer के बीच लाए करेगा तो हम उस material को बोलेंगे कि ये material हमारा nano material है तो चलिए यहाँ पर हम कुछ example से समझते हैं आप यहाँ पर देख लिजे हमें एक cube दिया गया है ठीक है इसमें जितने भी cube यहाँ पर दिये गया है ठीक है इस cube की मैं बात कर रहा हूँ इस cube का जो dimension है वो है 10 cm, 10 cm, 10 cm क्या यह मेरा 1 nanometer और 100 nanometer के बीच इसका किसी एक dimension है क्या यह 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 नहीं क्योंकि all are in centimeter तो यह मेरा nanometer नहीं होगा चलिए next move to our next example जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह मेरा एक structure दिया गया है ठीक एक material का crystal form है तो आप इसमें से देख लिए इसका dimension कितना है 10 cm, इसका dimension कितना है 30 nanometer इसका dimension कितना है 30 nanometer ठीक है तो अगर nanometer होने के लिए मेरा क्या था criteria एक से लेके 100 nanometer के अगर बीच एक भी dimension होगा तो वो nanometerial हो जाएगा तो यहाँ पर देखते हैं देखिए यह हमारा एक side कितना है 10 nanometer और एक side कितना है मेरा 30 nanometer तो यह क्या कर रहा है एक से 100 के बीच में लाइक कर रहा है इसलिए यह क्या हो गया मेरा nanometerial हो गया, ओके next हम इसमें check करते हैं कि यह हमारा nanometerial है या नहीं देखिए यह size कितना है 10 cm, यह size कितना है 10 cm, बट मेरा यहाँ पर जो एक यह जो size है इसका, इस dimension 10 nanometer, 10 nanometer, 20 nanometer all the dimensions are in nanometer ठीक है और हमको क्या था criteria एक भी dimension को अगर एक से 100 nanometer के बीच में होगा that material is considered is nanometerial ठीक है, वैसे material को तो यह भी मेरा हो गया nanometerial, ओके, तो I hope आपको यहाँ पर example से समझ आ गया होगा कि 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 टाइप के material को हम nanometerial बोलेंगे है ना, तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करते हैं, कुछ nanometerials के हमारा property देख लेते हैं, ठीक है कि हम nanometerial आखिर पढ़ते क्यों है we are, why we are not interested to study about the micromaterial instead of nanometerial ओके, तो चलिए यहाँ पर कुछ हमारा properties दिया गया है, ठीक है पहला आपका यहाँ पर bulk material है ठीक है, नी, बड़ा material, उसके बाद क्या हम उसको कर रहे हैं, micro material में convert कर रहे हैं, उसके बाद क्या कर रहे हैं nanometerial में convert कर देरे हैं, तो उस type से हमारा जो properties कैसे change करता है, ठीक है, यह nanometerial को मैं, दो से मैं तीन lecture में खतम कर दूँगा, ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ पर strength की बात करते हैं, एक मिनट किया हम क्या करते हैं, सबसे पहले strength की बात करते हैं, अगर मेरा strength में, अगर मेरा bulk material है ठीक है, अगर bulk material का strength अगर xMP आ रहा है और nano material का जो मेरा strength है वो कितना जा रहा, 1000 mega pascal इसको हम बोलते हैं graphene यहाँ पे हम graphide का example लिए हैं तो graphide से जो मेरा nano material बनता है उसको हम बोलते है graphene graphene is the hardest and strongest nano material in this universe अब को ये चीज़ याद रख लेना है graphene को ठीक है मैं आगे भी मैं बताऊंगा ग्रेफिन क्या होता है उसको डिटेल में में अब इसमें से दूसरा एक्जामपल है मेरा यंग्स मोडूलस के अगर हम बात करते है ठीक है अगर हम क्या करते है श्टील लेते है ठीक है श्टील का अगर मेरा यंग्स मोडूलस कितना होता ह है मेरा 200 मेगा पासकल जबकी हम इसी स्टील को अगर हम क्या कर देते हैं नेनो मटेडियल में कनवर्ट कर देते हैं तो इसका यंग्स मॉर्डिलर्ड्रास्टक्लीं इनक्रीजड कर जाता है एरांड 5 टाइंज 5 ताइंज 5 गुना ज्यादा हो जाता है और हुआद है tips हम यहां पर देखते हैं एलक्तरिकल कंडंक्टिवीटी खेंगर हम इलेक tat ग receipt तो ग्रिफाइड का conductivity होता है 5 into 10 to the power 5 ohm meters inverse ओके जब कि हम इसका nano ये micro material में अगर हम देखते हैं है ना तो भी इसका जो conductivity होता है वो होता है 5 into 10 to the power 5 ohm meter inverse बट जब हम इसी graphite को अगर हम convert कर लेते हैं graphene में या हम इनो material में convert करते हैं इसका जो conductivity होता है वो drastically increase कर जाता है और वो हो जाता है 8 into 10 to the power 8 ohm meter inverse ओके अब next हम देखते हैं इसमें color ठीक है color के लिए हम क्या करते है गोल्ड का example अगर हम गोल्ड को देख रहे हैं normal मेरा bulk form में है तो गोल्ड रहेगा ठीक है उसके बाद अगर मेरा जो गोल्ड है ठीक है उसको अगर हम micro form में convert कर देते हैं यह आपका color क्या रहेगा गोल्ड ही रहेगा जब हम गोल्ड को nano form में convert कर देंगे तो उसका जो size यह color होता है वो color हो जाता है मेरा orange और red color का हमको दिखेगा nano form में ओके तो these are the properties of nano material तो next हम देखते हैं यहाँ पे कि nano material आपने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे मेरा जितना भी material था bulk form में और micro form में इससे काफी ज़्यादा उसका property drastically increase कर रहा है जब हम किसी भी material को bulk form से nano material में convert कर देते हैं तो यानि उसका हम nano form में अगर कर देते हैं और उसके बाद हम सारे का property चेक करते हैं तो वो काफी कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है ठीक है तो ऐसा क्यूं होता है तो यहाँ पे हम देखते हैं है ना तो region to show the extraordinary properties in nano material ओके कि मेरा nano material का extraordinary properties कैसे आता है उसका region पहला जो region है वो है मेरा large surface area to volume ratio ठीक है अगर हम क्या कर देते हैं अगर मेरा यह कोई बड़ा material है अगर मेरा कोई एक बड़ा material है अगर हम इसको क्या करते हैं कट कर देते हैं ठीक है वो surface area मेरा बहु जादा बढ़ जाता है यहाँ ठीक है जैसे कि यहाँ पे definition में दिया गया है with decrease in size of bulk material up to the nano level the surface area is increased drastically with constant volume and due to this large number of inside atoms reach the surface and these atoms are having high discrete energy level and also these atoms acts as a catalyst increase the rate reaction ठीक है कि जितने भी मेरे materials थे inside the bulk material वो क्या कर जाता है इसमें सारे बाहर आ जाते हैं कहाँ पे मेरा surface पे आ जाता है maximum of the atoms are present at the surface और जो surface पे जो atom आता है ठीक है उसका काफी ज़्यादा high discrete energy होता है यानि उसको किसी भी element के साथ reaction करने की capability काफी ज़्यादा हो जाता है ठीक है जिससे मेरा rate of reaction बढ़ जाता है next with decreasing size of bulk material up to the nano range the crystallography imperfection are decreased and most of the defects are vanished ठीक है कि अगर मेरा किसी भी crystal में ठीक है अगर मेरा suppose इतना बड़ा मेरा material है ठीक है अगर इसमें मेरा कुछ defects है suppose मैं आपे देखा रहा हूँ कोई defects है तो हम क्या करते है नेनो material के लिग को क्या छूदा छूदा पार्ट में इसको convert करना पड़ेगा तो हम किसी material को इतना चोटा कर देते है कि उसका जो crystallography imperfection और defects जो उसमें present है वो काफी हद्थ खतम हो जाता है ठीक है कम हो जाता है और कहीं कहीं क्या होता है ना कि जो crystallography imperfection वो completely खतम हो जाता है ठीक है जिसके कारण मेरा जो material होता है इन nano level काफी जादा drastically उसका property में change जा जाता है ठीक है तो ये मेरा पहला reason था ठीक है surface area के form में next है मेरा quantum mechanical effect quantum mechanical effect में कहने का मतलब यह है ठीक है with decrease in size of bulk material up to the nano level the energy band structure is destroyed and due to that most of the bad conducting materials becomes good conductor okay कि जब हम किसी भी material को nano form में convert कर देते हैं तो जो energy band जो होता है ठीक है जैसे conduction band अगर यह मेरा semiconductor में पढ़े हैं कि यहाँ पे conduction band और एक मेरा होता है balance band ठीक है तो इस energy gap जब तक मेरा fulfill नहीं होगा ठीक है electron यहाँ से movement करके मेरा यहाँ नहीं जाएगा तब तक उसमें conduction नहीं होगा ठीक है यानि वो conductor material के तरफ behave नहीं करेगा है ना तो बट यहाँ पर इतना छोटा size हो जाता है कि यहाँ यह जो होता है energy band energy band gap होता है वो energy band gap खतम हो जाता है ठीक है और किसी-किसी material में energy band gap काफी बढ़ जाता है ठीक है जिसके कारण कुछ मेरे insulating materials भी हमें क्या करते हैं conductor की तरफ behave करने लगते हैं और कुछ मेरा conductor जो properly high conductive element से वो क्या हो जाते हैं semi conductor की तरफ behave करने लगते हैं जैसे कि यहाँ पर example है आपका the electrical conductivity of graphite is increased at nano level graphite फे कितना था इसका electric conductivity 5 into 10 to the power 5 ohm meter inverse बट जब हम इसको nano में convert कर देते हैं तो हमें बन जाता है ग्रेफिन और इसका है electrical conductivity हो जाता है 8 into 10 to the power 8 ठीक है ohm meter inverse तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इतना property बढ़ गया ठीक है यानि इतना ज्यादा इसमें conductivity बढ़ गया but some of the good conducting materials become semiconductor जैसा कि gold ठीक है एगर हम gold को अटोमेटिक मेरा good conductor of electricity है but अगर हम gold को nano form में convert कर देते हैं तो इससे क्या होता है यह semiconductor की तरह treat करने लगता है है ना तो दोनों इसमें possibility है हमारा कि insulating material जो है मेरा ठीक है non conductor material है वो conductor भी बन जाता है और क क्या हो जाता है insulator भी हो जाता है okay and most of the nano materials are not obeying ohm slow ठीक है कि मेरा बहुत ज्यादा जो मेरे nano materials होते है ना वो ohm slow को follow नहीं करता है okay तो यहां से आपको region समझ में आ गया होगा कि nano material से हमारा जो property कि प्रकार ने चुरू उसका original जो bulk form में है और उसके बाद अगर हम उसको nano form में convert कर देते हैं तो इतना ज्यादा उसका property में changes कैसे आता है okay तो चलिए हम यहां पे देखते हैं fabrication of nano materials यानी nano materials को हम कैसे बनाते हैं तो nano materials को बनाने के लिए हमारे पास दो approach है ठीक है पहला जो approach है वो है top down approach method ठीक है top down approach method में क्या करते हैं कि अगर हमारा bulk material है उसको दिरे दिरे कंवर् orbitals करते हैं यानि छोड़ा कर देते हैं ठीक है जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं यह bulk format तो प्रूर्दर इसको हम क्या कर रहें क्या गाए उसके बाद क्या है उसके बाद क्या गए इक ऐसा टाइम आएगा जब ये kis में convert हो जाएगा micro material में फिक है जब यह micro material में convert हो जाएगा उसके बाद फिर हम इसको further इसको हम divide करते जाएगे तो फिर यह मेरा किसमे बन गया नैनो material में है ना तो यह मेरा नैनो material बन गया अब इसमें से देखिए जो principle है इसमें जो principle यूज होता है वो होता है मेरा cutting या sliding of material ठीक है कि हम slide कर देंगे छोड़ कर देते हैं तो इसका जो कुछ हमारे operations है ठीक है कुछ methods है तो पहला method है मेरा ball milling operation number one number two है मेरा lithography method lithography method का तीन और method है ठीक है photo lithography, electron lithography and plasma lithography ठीक है exam में आपको इन में से एक कोई भी मतलब method पूछा जा सकता है कि कौन सा top two हमारा approach है ठीक है top down approach है और कौन सा हाँ इसमें से bottom of approach है तो इसमें से हम देखते हैं सबसे पहले advantage इस method का मेरा advantage क्या है और disadvantage क्या है और तीसरा है semi skilled lever ठीक है कि हमको बहुँ ज़्यादा skilled lever की ज़रुवत नहीं पड़ती है बड़ इसका कुछ disadvantages यह है कि हम कब nano में अगर इसको convert करेंगे किसी भी bulk material को तो इसका जो size है वो non uniform रह जाता है ठीक है उसमें किसी परकार का impurities आ जाता है है ना और defects बढ़ जाते हैं तो यहाँ पर देखिए defects इसमें कैसे बढ़ते हैं तो मैं इसमें एक example दे रहा हूँ एक method का ठीक है जैसा कि यहाँ पर ball milling operation method में क्या होता है कि यह एक raft होता है ठीक है और beach में मेरा suppose यह gold metal है red वाला जितने ह और gold वाला जो क्या है यहाँ पर gold आपस में यह क्या करेगा घूमेगा बहुत speed way में ठीक है जब यह घूमेगा यह आपस में टकराएंगे gold और hard walls जिसके कारण क्या होगा कि कभी गभी ऐसा possibility है कि दो hard walls भी आके आपस में टकरा जाएं और उसका भी कुछ form मेरा gold का जो powder बन bottom-up approach इस bottom-up approach में क्या करते हैं जो principle पर वर्क करेगा वह होता है cluster of atoms और molecules यानि हम क्या करते हैं सबसे पहले एकदम finely powdered मेरा material का होगा उसको हम धीरे-धीरे क्या करेंगे cluster करके यानि हम molecules को एक जगा जमा करके उसको हम क्या करेंगे nano form में convert करेंगे जैसे यह atoms था ठीक है इसको cluster किये तो यह क्या बन गया molecules बन गया फिर इस molecules को क्या किये हैं बनाते हैं nano material दूसरा इसमें method जो है मेरा वो है physical vapor deposition method third is solution gel technique soul gel technique next है मेरा molecular self method ओके हैना अब इसका चलिए सबसे रखते है advantages and disadvantages ठीक है bottom up approach का bottom up approach में जो है जो है वो हाता है इसमें हम uniform size जो भी हम को size का चाहिए uniform size को क्योंकि छोड़े छोड़े particles को एक जगा पर जमा करके हम उसको nano material में convert करेंगे तो यह इसका size uniform हो जाता है number one और दूसरी चीज़े इसमें क्या होता है impurities no impurity नहीं होता है reason कि जब हम मेरा कोई भी powder इतना finely जब वो छोड़ा छोड़ा हो जाता है तो उसमें किसी परकार का defects नहीं है है ना यानि हमको pure form में वो powder form में मिलता है तो उस powder को क्या करेंगे हम cluster करके देरे देरे करके उसको बड़ा form में यानि nano material में उसको convert कर लेंगे जिसके कारण impurities नहीं होता है अब इसमें जो defect के chances होते हैं वो भी एकदम zero के बराबर होते है no defects है ना next इसमें जो disadvantages है ना वो होता है मेरा high cost and skilled level की जरूरत पढ़ती है हमको ठीक है bottom up approach में क्योंकि हमको छोटे material को बहुत ध्यान से उसको बड़ा nano form में उसको convert करना है तो this is all about nano material ठीक है तो इस video में इतना ही मैं next video में types of nano material के उपर बात करूँगा ठीक है so thanks for watching this video या video आपको अच्छा लगे तो please like कर दीजिए और अगर आपका कोई suggestion है तो please comment box पे comment करके आप अपना suggestion दे सकते हैं ओके thank you